भारतिय बाजान में शानदार कारों की डिमांड बढ़ती वी नज़र आ रही है और इस नए साल के मौके पर कुछी दिन बाकी है जब कारों का मेला आपको दीखने को मिलने वाला है इस जबरदस नए साल के मौके पर कहीं corporate discount से लेगर exchange बोनस आप सभी की कार लेने के साथ इंतजार कर रहे है तो अगर आप भी अपने budget सेग्मेंट में 2-3 लाख रुपे के अंदर अपनी छोड़ी family के लिए एक नई कार को तलाश होई है तो देश की सबसे बड़ी कान निर्मादा काम भी 32 सुजी की जल्दी भारतीय बाजार में अपनी सबसे जादा पॉपलर हैचपे कार शिफ्ट के नए मौडल को लांच करने की तैयारी पूरे भारत में कर चुकी है आप लोगों ने सई सुना मार्केट में 24 शिफ्ट का आज से नहीं काफी लंबे समय से बोल पा रहा है इस कार को भारतीय बाजार में काफी लंबे समय से देखा आ रहा है अब वो घड़ी आ चुकी है जब आप इस कार के मौडल को बदलते वे देख पा रहे है मार्केट में FCV अंदास वाली शिफ्ट बिलकुल नए अंदास में नजर आ रही है साथी साथ कमपनी के तरफ से कार के अंदर शांदार फीचर्स की लिस्ट भी आपको देखने को मिलने वाली है शिफ्ट मार्केट में कैसा विकल्प है जिसको छोटे बजट सेंग्मेंट के गढ़ाख खरीते है और साथी साथ ये छोटी फैमली के लिए बड़ा धमाका है अब इस कार को मार्केट में बिलकुन नए अन्दाज और नए इस पोड़ी लुक के साथ शांदार फीचर्स से लेस करके दोज़े 24 के स्टार्टिंग वीक में लांच किया जाना है प्यों में आगे बढ़ते वे सबसे पहले बात कर लिजा है मार्केट में आने वाली दोज़े 24 शिफ्ट के लग से लेकर डिजाइन की बात चुकि हर किसी को इस कार का दीवाना बना रही है मार्केट में नेक शनरेशन दोज़े 24 शिफ्ट की आप जलक देख पा रहे है यह कार अपने पुराने मॉडल से कितनी बदल चुकी है आखिरकार इस कार को इस पेसिबल डिजाइन चौड़ा, बूट स्पेस और जबर दस लुक के साथ और हाइट में अपडेट भी किया गया है साथ ही साथ शिफ्ट जैसे मॉडल के फ्रेंट पे आप देख पा रहे है पहली बार इस कार की वॉग लैंप्स को रिप्लेस किया गया है और साइट में आपको प्रोजेक्टर हेट लिम्स का नया सैट अप आप्शन इस कार में देखने को मिल जाता है साथ ही साथ लगे डेटाइम रेंडिंग लाइट शिफ्ट जैसे मॉडल को काफी खुबसूरत फ्रेंट लुक से बना देते है कमडी की तरफ से आने वाली शिफ्ट के अंदर आपको न्यूर 89 अपडेट व्रिल क्रोम प्रीशिंग के शाथ शानदार कलर कॉम्मिनेशन में मिल जाती है और साथ ही साथ लगा सुजुकी का लोगों भी शान क्यार इस कार की शान को बढ़ा रहा है मार्किट में आने वाली शिफ्ट के अगर बंपर की तरफ गार किया जाए तो देख पा रहे है कि इस कार के पुरारे बंपर को रिप्लेस करके आखिर कार इस कार में स्पोडी लुक वाले बंपर का इस्तमाल किया गया है जिससे ये कार काफी लुवर डिजाइन के साथ नज़राती है बंपर में लगे फॉक लैंब जो की शानदर परणाल इस कार को मार्किट में बना देते है साथी साथ ओवर डुल फ्रेंट लुक से ये काफी एग्रेसिव और पुरारे मॉडल से काफी शानदार वर स्पोडी लुक के साथ नज़राती है साथी साथ इसकार की शान को और भी खुबसरा त्रोड पर चलने के बाद बनाने वाले है 37 शीव जैसी सेग्मेंट की कार को उशा डिजाइन जो दिया गया है जिसके शलते आफ रोडिंग के दिवाने पिस कार को अपने बजट सेग्मेंट में खरीच सकते है और पहाडों पे ले जाकर अपनी आफ रोडिंग का हार सपना इस कार को लेकर पूरा कर सकते है मार्केट में shift को किसे भी तंग रस्तों पर दोड़ाया जा सकता है ये कार comfort के मामले से लेकर कई balancing तक ये काफी शानदार production आपको दिखाने वाली है क्योंकि कार में stabilization program ज़ते system का स्थमाल इस कार में कर डाला है side profile से देखे तो इस कार में new handles पार भी नज़र आ जाते हैं जिसमें touch sensor का इस्तमाल इस कार को और भी ज़ता high tech बना देता है smart जमाने के साथ smart technology का इस्तमाल करते वे smart logo के लिए कार के अंदर दोनो side wings पर में action camera जैसी परणाली shift जैसी कार को market में और भी जाता खुबसूरत और शांदर बना देती है इतना कार शांदर खुबसूरत नज़र आती है उतना ही कार के अंदर एक दमदार engine का इस्तमाल भी किया गया है आज के बढ़ते petrol के दाम को competition देखते वे हर कोई बंदा परशान है और इस परशानी को दूर करने के लिए मारूती सजिकी ने अपनी जबर दस सबसे ज़दा बिखने वाली कार को अपडेट करके एक भैतरी इन इंजन परणाली का स्तमाल इस कार में कर डाला है आई अब बात कर लिजाए मार्केट में आने वाली दोजा 24 शिफ के इंजन तथा पावर की बाद तो मार्केट में इस कार के अंदर आपको 1.5 टीटर का 3 स्लेंडर हाइब्रेट टेकनोलोजी से लेस पेट्रोल विकल्प आप्शन देखने को मिल जाता है जो कि भारती अब बाजार में पावर और पुट के मामने में आपको 210 VSP के मैकसिम पावर और पुट के साथ 130 NM का टाउचन रेट घरमाने में शमत रखता है आने वाली नेक्शन विशन दोजच 4 पी शिफ्ट के अंदर आपको 5 स्पीड EMT से लेकर विकल्प आप्शन और मैनुल ट्रांस्पिशन विकल्प आप्शन भी देखने को मिल जाते है साथी साथ ये कार अपने शांदर लुक के साथ धैतरीन इंजन प्रफार्मेंस वाली जबर्दस माईलेज देने वारी कार भी होने वाली है पुरानी मोडल के मुगाबले शिफ जेसी कार का माईलेज अब 38 से लेकर 30 के आस पास वो भी प्रती लीटर में बताया जा रहा है है न कम्माल की बाद जितना कार शांदर खुपसुरत भार्द से स्पूर्टी लुक के साथ ऐसीवी अंदास में ख्राकों का दिल चीत रही है उतना ही शांदर इंजन उप्शन मीं पावर टैन उप्शन के साथ इस कार में चोड़ा गया है उतना ही ये कार अपने शांदर फीचर्स और इंटीरियर के मामले में भी काफी जबर्दस मानी गई है मार्गिट में ऐसे बजट सेग्मेंट में आपको दस से ज़्यादा कनेक्टिविटी का टेकनोलिजी फीचर्स वो भी कम बजट में मिडल क्लास भाईयों के लिए ये कार फीचर्स से भरी होने वाली है तो आई अब बात कर लिजाए मारत में आने वाली 24 शिफ्ट के इंटीरियर से लेगार फीचर्स की बात कार के डैशबोर्ट को कितना पुराने मॉडल से बदल दिया गया है इस स्मार्ट शमाने के स्थाथ डैशबोर्ट भी काफी स्मार्ट न जरा रहा है इसमें ब्लैक और कॉम्मिनेशन के साथ वोडन का लाइनप और साधी लेधर के टचप वाले डिजाइन का इस्तमाल चो किया गया है इस कार के अंदर आपको दोनों साइट बिलकुल नए डिजाइन के क्रोन फनीशिंग के साथ चम चमाते वे आटमेटिक एसी वेंट्स टूपंज जीरो अधारित प्यूरिफिकेशन सिस्टम आप्शन के साथ आपके लिए इंतजार कर रहे है और साथी साथ इस कार में 1.2 इंच के सैमी डिटल इस्टमेंट कंसोल पैनल का अप्शन पहली बार दोजा 24 शिफ्ट के अंदर आपको दे डाला है कई हाथ तक जानकारिया उससे आप साजा कर सकते है सेंट्री कंसोल के शान बढ़ाने वाला पुराने मॉडल से भी बढ़ा आने वाली दोजा 24 शिफ्ट के अंदर आपको मिल जाता है 9H के टच स्क्रीन, इंफो टेटमें सिस्टम का इस्तवाल जो कि लिटेश टेक्नालोजी एंडरोइड आटो, एपल का अपले सपोर्ट नेविगेशन सिस्टम और UVI कनेक्टिविटी कंट्रोल जैसे भरे फंक्शन को ये कार एक्सिस कर सकती है और वोइस कामाड और AI जैसे फंक्शन के जमाने के साथ आप अपनी कार में काफी अच्छा एक्स्पीरिंस ले सकते है साथ इससाथ इस कार में एडिशनल फीचर्स की अगर गवार किया जाए तो देख पा रहे है कि कार में आपको वाइलेस शार्जिंग से लेकर डीप लगिंग ऑप्शन, हर्मन्स के पूरे थ्री साउंड स्पीकर ऑप्शन भी में उनसे सुनने वालों के लिए सिफ जैसी सेक्मेंट की कार में धम्मा का मचाने वारे है ओमरोल इंटिरियर और फीचर्स के मामले में कम बजट में ये कार पैसा वसूल पताई जारी है तो आने वाली शुप पूरी तरीके से कमफर्ट है इस कार को पुराने मॉडल के मुकाबले शांदार सीटों के साथ चोल लाया गया रहा है इस कार में आपको अपूल सीट सका शेक्षन जो देखने को अंबल जाता है ये वोही सीटे है जो की फॉल साइज सेवी सकारों में इस्तमाल की जाती है जिसके चलते इस कार में बैटने के बाद आप 14 तरीके से अपनी सीटों को एक बटन द्वारा एक्सिस कर सकते है 360 एंगल तक मोड सकते है ना यूस होने पर भार बील लिकाला जा सकता है साथ ही साथ पीछे बैटने वालों के लिए लैक रूम का डिजाइन और स्पेस काफी शानदार है 5-6 लोग इस कार में बैट के सफर कर सकते है ओवरॉल इंटीर और फीचरस और का स्पेसिबल डिजाइन इस कार को मार्केट में आर भी ज़्यादा पुराने मॉडल से कुछ ही हफ्तों में खास बनाने वाला है आज को लहर को एक अपने काल लेने से पहले सीफटी वीचरस का भी काफी जाना ध्यान रखता है आज के टाइम में हर को ही चाता है कि हम अपनी काल में शुरक्षित रहे और काफी हल्स तक बिल कॉल्टी के मामले में मारूती सुज़की जीरो नंबर के साथ नज़राती है 90% तक स्टेनलेश श्टेल का अस्तमाल चुकिया गया है इस कार को ग्लोबल NCP से लेकर क्रेश्टेस मारंकों के दहत पूरे 5 की रेटिंग बिल चुकी तो मार्केट में आने वाली नेक शनरीशन दोज़र 24 शिफ्ट की प्री बुकिंग तो स्टार्ट हो चुकी है इस कार की बेस वीडियो को देखने के बाद बुक करने का प्लैन बना चुके है वीडियो में जाएए कमेंट बॉक्स में अपना नाम और स्टेटिंग अनाम लिखे में कमेंट करिए वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा मिलते हैं नेक्स इंट्रेस्टिंग अपकमें न्यू कारोखी अपडेट्स के साथ इसी चैनल पर धन्यवाद